नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब? क्या आपके हडिया भी समय से पहले कमजोर होती जा रही है? समय से पहले आपके आँखों की रोशनी भी चली गई है मतलब की आपके आँखों पर चश्मा चड़ चुका है आपके छोटे-छोटे बच्चे हैं उनको तक चश्मा लग चुका है इसके सासाथ आपका वजन बहुत जादा बढ़ता जा रहा है आपका BP high रहता है, diabetes की आपको समस्या है आपका digestion बहुत जादा weak हो गया है कुछ भी खाते हैं, हमेशा खाने के बाद कभी भी आप active feel नहीं करते बलकि हमेशा आपको सुस्ती चाही रहती है और आपको बहुत जादा खाने के बाद acidity, भारी पन, यह सारी समस्यां को अगर आप face कर रहे हैं तो बस आज से ही मेरी बताई हुई इस चीज़ को ध्यान से सुन लीजेगा और follow कर लीजेगा नहीं कभी आपको cancer होगा, नहीं sugar, नहीं diabetes, नहीं motapa, नहीं आखों की कमजोरी और आपके शरीर के organs बिलकुल साफ हो जाएंगे आपका digestion बहुत अच्छा हो जाएगा, depression बिलकुल खतम हो जाएगा अगर आपके बच्चों की लंबाई नहीं बढ़ रही तो वो भी बढ़नी शुरू हो जाएगी आपकी हड़ियां इतनी strong हो जाएंगी कि उनमें दर्द बिलकुल गायब हो जाएगा सुनकर हैरानी हो रही है न बिलकुल होनी भी चाहिए क्योंकि आजकर के जिंदिकी में हमने सूरज की किरन को यानि सूरज के संपर्ग में आना बिलकुल छोड़ दिया है आजकर हम लोग बहुत जादा indoor lifestyle जीने लगे हैं आउटडोर की जगा आपको पता है पहले के जमाने के लोग घर के अंदर कम और घर के बाहर जादा बैठा किया करते थे हमेशा सूरज की रोशनी में खेती किया करते थे सारे घर का काम किया करते थे बच्चें सूरज की धूप में खेला किया करते थे तो उनका विकास उसी की तरीके से भी होता था ना ही कभी पहले diabetes थी ना ही कभी blood pressure किसी का high होता था ना ही किसी के lambाई में दिखकत ना ही किसी के हड़ियों में कमजोरी थी लेकिन आजकल ये सारी समस्यां बुड़ापे को तो छोड़ लेकिन समय से पहले हमारे शरीर में ये सब कुछ होने लगा है बाल समय से पहले पकने लग जाते हैं यानि सफेद हो जाते हैं आँखों की रोशनी चली जाती है साथ में हड़िया तो बिल्कुल ही कमजोर हो चुकी है आजकल 25 साल की उमन में ही हड़ियों में दर्द, मास पेशियों में सूजन की समस्या आने लगी है और इसके लिए हम डॉक्टर्स के पास जाते हैं और बहुत जाल तरह की मेडिसिन खाते हैं लेकिन कभी आपने ये नहीं सोचा कि आपको सूरज की रोशनी में जाना कितना जादा ज़रूरी है सूरज की रोशनी में छोटा सा पौधा भी लगाया जाए तो वो भी एक बड़ा पेड़ बन जाता है सूरज की रोशनी में ही उगाय हुए खेती में बहुत तरह से आपको फल, अनाज, सबजिया मिलती है जब उनका विकास हो सकता है तो आपका विकास कैसे नहीं हो सकता तो खुद सोचिए कि अपनी जिन्दिकी को अपने बच्चों को एक कमरे में और एक पूरे घर में बांद के ना रखें जब सूरज उके ये तो उसकी रौश्णी में उनको खेलने दें खुलकर उनको बढ़ने दें आप खुद नोटिस करेंगे कि उनकी हड़ियां बिल्कुल ठीक है उनकी लंबाई बढ़ने लगी है तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को थोड़ा ब्रीफ में ताकि आपको सूरज की रौश्णी के फाइदे बता लगे और आज सही आप अपनी जिंदिकी को बदलने की ठालने मैं आज इस वीडियो में आपको ये भी बताऊंगी कि सूरज की रौश्णी कितने बज़े से कितने बज़े तक आपको लेनी चाहिए किस तरह से आपको सूरज स्नांड करना चाहिए जिसके विज़े से आपकी सारी तकलीफे दूर हो जाएं और बहुत कुछ तो ध्यान से सुनिएगा वीडियो थोड़ा से लंबा है थोड़ा time देंगे, ध्यान से सुनेंगे तो जिन्दी की भर सुष्ध रहेंगे और मेरा motive सिर आपको स्वष्ध और आपको strong करना है खुश रखना है अगर आपकी हड़ियां बहुत जादा कमजोर हो चुकी हैं, तो ऐसे में सूरज की रोशनी आपको जरूर लेनी चाहिए, ना कि कोई हड़ियां तेज करने की, कैल्शियम की दवाएं, बहुत तरह की वाइटमिन स्पिल्स, इनकी जगा आप नाच्रल धूप ले, वो भी कब आपने सूरज की धूप लेनी है, सुभा के वक्त, जब सूरज उखता है, और रात को जब शाम को धनने लगता है, उससे एक घंटे की पहले की धूप आपने लेनी है, या आपकी स्किन को कोई काला भी नहीं करेगी, और उससे मिलने वाले सारे बेनिफिट आपको मिल तो आज से ही अपनी हटियों को मजबूत करना चाहते हैं, चाहते हैं आपको औस्टोपॉरेसिस या गठिया या आपको कोई भ्यंकर बिमारी ना हो हटियों की, तो प्लीज आज से ही विटामिन D लेना शुरू करें, वो भी नाच्रल धूप से, इसके लिए आप घर के आं प्रॉब्लम थी, सारी के सारी प्रॉब्लम जड़ से खतम हो जाएंगी, मेरे घहने पर आज से एक हफ़ता सूरज की धूप लेना शुरू करें, दोनों वक्त की, अगर दोनों वक्त की पॉसिबल नहीं, तो सुभा की ले, शाम की मतले, वैसे तो मैं आपको ज़रूर पॉसिबल करें अपनी लाइफ में, और एक हफते में आपको पता लग जाएगा कि दवाईएं आपके शुरीर पर असर करी हैं या धूप का असर है, अब बढ़ते हैं दूसरे फाइदे की तरफ, जो है आखों की रोशनी, आज कल छोटे-छोटे बच्चों को च गंटे की धूप और जब सूरज धलता है, वो एक गंटे की धूप आप लेंगे, तो आप उस अपनी आखों से अगर सूरज को डारेक्ट देखेंगे, तो इससे आपकी आखों की रोशनी बढ़ने लगती है, अपनी आखों को बंद करें, खोलें, पलक जपकाएं और धू लगातार अपने बच्चों को धूप से डारेक्लिए अपनी आखों से धूप, यानि सूरज को देखने देते हैं, सुबह और शाम में और खुद भी देखते हैं, तो आपकी आखों की रोशनी में जमीन आस्मान का फरक आपको खुद देख जाएगा, तो ज़रूर इस नाइटरिक ऑक्साइड होता है, एक ऐसा कंपाउंड जो सूरज के एक्सपोर्जर के बाद आपकी तवच्चा में रिलीज होने लगता है, जिसकी वज़से आपके शरी में जितना भी फैट है, वो खतम होने लगता है, डाइबेटीस कंट्रोल में आने लगती है, और आप आपको कप्स की समस्या है, वो डापे की समस्या है, पेट फूलने की, आसे डिटी की, किसी भी तरीकी की डाइजेशन की समस्या है, वो बिल्कुल खतम हो जाएगी, आज से लगातार एक महीना, मैं आपको कहती हो कि आपको थायरेट की, आपको PCOS की, PCOD की, इनफर्टिलिट की कोई भी प्रॉब्लम है, तो बिल्कुल जड़ से खतम हो जाएगी, आपके बॉड़ी में ऐसे कंपाउंड रिलीज होते हैं, सूरज की रोशनी में आते हैं, जो आपके सारी हार्मोन इंबालन्स को बिल्कुल बैलन्स कर देते हैं, लगातार एक महीना लें, उसके बाद कमेंट करें, कि हाँ, दी आपने सच कहा था, कि सच में ऐसा हुआ हमारा PCOS, PCOD बिल्कुल ठीक होता जा रहा है, हमारा जो थायरेट था, वो बहुत हद तक सुधर चुका है, आप खुद नोटिस करेंगे अपनी अंदर बदलाव आते हुए, अगर आपको नीन बिल्कुल अ कावर को बढ़ाती है, आपकी मेंबुरी शार्प करती है, साथ में आपके जो मन केंदे एक अंधेरा बढ़ गया ना, उसको ये खतम करती है, और आपके दिमाग को तेज करका उसमें सारे डिप्रेशन, एंसाइटी को बिल्कुल खतम कर देती है, आपके मन को एकदम शान् आएंगे और सुबह उठते ही बहुत active feel करेंगे आपके शरीर में किसी भी चीज की कमी नहीं आती आपने notice करा है आप पढ़ सकते हैं research में भी पाया गया है कि जहां जो बाहर के देश है जहां धूब बहुत ज्यादा कम है उनकी bones ठीक से develop नहीं हो पाती उनका physically कुछ ना प्रचों के high touch नहीं होती है उनकी bones बहुत जादा weak होती है उनको हड़ियों से लिटेट बहुत जादा समस्या है फेस करनी पड़ती है जिन देशों में धूब बिलकुल भी नहीं आती तो आज से ही आप तो बहुत लगी हैं कि आप इंडिया में रहते हैं और धूब का फा करती है आपको high BP की समस्या है या आपको heart से रिलिट कोई भी समस्या है उसको ठीक करती है आपके शरी में blood circulation को fast करती है खून को पतला रखती है जिससे कि आपका दिल ठीक से काम कर पाता है आपके blood में जितने भी toxins जमा हो गए है उसको निकालती है आपकी पूरे organs को साफ कर अपने दॉक्ति है दूप तो सुभा जब धूप में खड़े हूं तो नंगे पैर खड़े हूं क्योंकि धर्ती में एक ऐसी gravity होती है जब सूरज की रोशनी बहुत दे तक धर्ती पर पड़ती है और जब हम उस पे नंगे पैर खड़ों का सूरज की रोशनी लेते हैं तो उससे मारे पूरे बॉड़ी में बहुत जादा एनरजी दौर पड़ती है और सारी शरीर की तकलीफें बिलकुल खतम हो जाती है तो जरूर सुभा सूरज की धूप लें और फिर देखें कि आपके शरीर में होने वाले बतलाब आपको किसी डॉक्टर की ज़रूद नहीं आ जाए तेक के दिन से हल्दी लव यू लूब यू लू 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 झाल